Sabudana की जो खिचड़ी है, व्रत का एक ऐसा नाश्ता है या खाना भी कहो, चाहे छोटे हो या बड़े हो, सब इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। नाश्ते में कहो या लंच में, डिनर में, नवरात्रों के लगातार फास्ट में तो ये वाली खिचड़ी बनती है घर घर में। सो गाइस, FOODIEWEB के किचन में आज हम बनाएंगे sabudana ki khichdi, जिसका एक एक दाना बिल्कुल होगा अलग अलग और बिल्कुल खिली खिली सी खिचड़ी हम बनाएंगे sabudana की। कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स मैं आज शेयर करूंगी, वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहना। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना। सो गाइस, मैंने यहाँ पर लिया है वन एंड हाफ कप जितना sabudana, जिसे हम अच्छी तरह से दो बार वॉश करेंगे ताकि इसका जो स्टार्च है वो निकल जाए। ये मेन रीज़न है कि कई लोगों की जो sabudana ki khichdi है चिपकी चिपकी सी बनती है और फिर वो लोग ये sabudana ki khichdi बनाते ही नहीं है, बोलते हैं चिपकी सी बनती है, घर में कोई पसंद नहीं करता। तो sabudana अगर ठीक से वॉश नहीं होगा तो उसका स्टार्च नहीं निकलेगा, तो फिर sabudana की जो खिचड़ी है चिपकी चिपकी बनेगी। Sabudana अच्छे से दो बार वॉश करके सारा पानी निकाल दिया है और इसमें sabudana जस्ट डूबेगा, बस हमें उतना ही पानी डालना है। देखिए, बस थोड़ा सा ही पानी मैंने ऊपर रखा है sabudana के, और बस दो ही घंटे में ये पूरा का पूरा जो sabudana है बिल्कुल खिला खिला सा फूल कर दाना दाना अलग हो चुका है और इसका जो लेवल है ऊपर आ चुका है और ये दाने भी कितने सॉफ्ट हो गए, देखिए गाइस। और हाँ, ये जो खिचड़ी है ज़रा भी चिपकी सी नहीं बनेगी और इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स है मैं आगे शेयर करूँगी, वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहना। दो मध्यम साइज़ के आलू मैंने छोटे छोटे कट कर लिए हैं। इसके साथ में सात से आठ हरी मिर्च और मीठे नीम के पत्ते, एक टेबलस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने घर का शुद्ध घी लिया है जिसमें हम ये खिचड़ी बनाएंगे, और एक टीस्पून इसमें मैंने ऐड किया ज़ीरा। गैस की फ्लेम को मध्यम आंच पर रखकर हम इसमें ऐड कर देंगे जो आलू और हरी मिर्च हमने काट कर रखी थी, और इसे थोड़ा सा हम चलाएंगे और ऐड करेंगे बस थोड़ा सा इसमें पानी। पानी की वजह से इसमें जो भाप बनेगी थोड़ी बहुत, उसी भाप के अंदर ही हमें ये आलू पकाने हैं। तो इसे हम कवर नहीं करेंगे, अगर कवर करेंगे तो ये जो आलू है नीचे स्टिक हो जाएंगे और फिर जब हम इसमें sabudana डालेंगे तो sabudana बॉटम को चिपक जाएगा और जो खिचड़ी है वो चिपकी चिपकी सी बनती है। और एक रीज़न है, मैं आगे बताती हूँ कि क्यों sabudana की जो खिचड़ी है किसी किसी की चिपकी सी बनती है। सो गाइस, ध्यान रहे कि आलू को हमें खुले ही पकाना है, इसे कवर नहीं करना। जब तक आलू पकते हैं हम ऐड करते हैं इसमें थोड़ा सा नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कर सकते हो। और मैंने इसमें ऐड की है एक टीस्पून जितनी चीनी। पूरा एक नींबू मैं इसमें निचोड़ रही हूँ, यानी कि लगभग ये होता है एक टेबलस्पून जितना। इस खिचड़ी में थोड़ी सी मिठास अगर हम ऐड करें तो मेरे घर में ज़्यादा पसंद करते हैं। तो चीनी तो ऑप्शनल है, आप चाहो तो ऐड कर सकते हो, मुझे पसंद है तो मैंने ऐड किया है। और नींबू तो इसमें डालना ज़रूरी है, नींबू को स्किप मत करना। नींबू का चटपटा स्वाद इस खिचड़ी के टेस्ट को और भी ज़्यादा इन्हेंस करेगा। तो ये नमक, नींबू और शक्कर को हम sabudana के साथ में थोड़ा सा मिक्स करके रखते हैं और इस तरफ देखते हैं आलू की क्या हालत है। बस चार से पाँच मिनट हुई है, ये जो आलू है अच्छे से बिल्कुल पक चुके हैं, खुले ही पके हैं ये, मैंने इसको कवर बिल्कुल नहीं किया था।
देखिए गाइज़, ये जो आलू के टुकड़े कितने अच्छी तरह से पक चुके हैं और ना ही ये बॉटम को चिपके हैं ज़रा भी। और इसी स्टेज पर हम इसमें अब मिक्स कर देंगे जो साबूदाना हमने मिक्स करके रखा था। मूंगफली के दानों को धीमी आंच पर अच्छे से भून कर उसका पाउडर मैंने बनाकर रखा था, यानी कि पीनट पाउडर। तो ये एक कप पूरा भर के मैंने इसमें ऐड कर दिया पीनट पाउडर। और एक इम्पॉर्टेंट टिप है गाइस कि कई लोग इसमें जो मूंगफली के साबुत दाने रहते हैं उसको फ्राई करके डालते हैं, लेकिन गाइज़ मैं एक सजेस्ट करूँगी कि मूंगफली के दानों को आप रोस्ट करके उसका पाउडर बनाकर ही इसमें ऐड करो। इससे क्या होगा कि साबूदाना के जो दाने हैं वो अलग-अलग रहेंगे और खिचड़ी में लम्प्स नहीं बनेंगे, यानी कि चिपकी सी खिचड़ी नहीं बनेगी। और भी आधा कप मैंने इसमें पीनट पाउडर अभी ऐड किया, आपने देखा गाइस। और ये खिचड़ी के दानों को भी देख लो, एक एक दाना इसका छुट्टा छुट्टा अलग अलग और खिला खिला सा है। ना ही ये खिचड़ी में लम्प्स बने हैं, ना ही ये खिचड़ी बॉटम को चिपकी है ज़रा भी कढ़ाई में, आप देख सकते हो गाइस। और अब एक लास्ट इम्पॉर्टेंट टिप जो मैं हमेशा ध्यान में रखती हूँ, sabudana ki khichdi को पकाने के लिए कभी भी इसको कवर नहीं करना चाहिए। अगर कवर किया तो इसमें वेपर बन जाएगी और जो दाने हैं आपस में चिपक जाएंगे और पूरी खिचड़ी लंपी सी हो जाएगी। इस टेस्टी खिचड़ी के टेस्ट को और ज़्यादा इन्हेंस करते हैं। लगभग दो इंच जितना अदरक ग्रेट करके डाल रही हूँ मैं, और फाइनली इसमें जाएगा हरा धनिया। तो हरे धनिए के पत्तों को अच्छे से वॉश करके मैंने इसमें मिला दिया है और अब हम इसको चलाते हुए ही पकाएंगे। अगले पाँच से सात मिनट तक हमें इसे ऐसे ही पकाना है। अगर इसको हमने कवर कर दिया तो इसमें वेपर बन जाएगी और जो दाने हैं आपस में चिपक जाएंगे और सारी खिचड़ी ख़राब हो जाएगी। तो ये इस बात का आपको ध्यान रखना है गाइस कि कभी भी साबूदाने की जो खिचड़ी है इसको हमें कवर नहीं करना है पकाने के लिए। अगली चार से पाँच मिनट तक हम इसे ऐसे ही चलाते हुए पकाएंगे और इसको हम बिल्कुल कवर नहीं करेंगे, तभी तो ये खिचड़ी के जो दाने हैं अलग-अलग रहते हैं, वरना तो वेपर की वजह से ये चिपक जाएंगे। देखिए गाइस, इसका दाना दाना अलग-अलग है, बिल्कुल खिला खिला सा हर एक दाना है इसका। और नींबू के साथ में इसको सर्व कीजिए घर में। टिफ़िन बॉक्स में भी आप बच्चों को दे सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि कभी हमें फास्ट हो तभी ये खिचड़ी बनाएं। ये खिचड़ी इतनी टेस्टी है कि सुबह के नाश्ते में, और हेल्दी भी है ये, तो सुबह के नाश्ते में भी हम इसको बनाकर सर्व कर सकते हैं घर वालों को। टेस्टी तो ये है ही, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी अगर इस तरह से आपने sabudana khichdi बनाई। मेरे घर में तो ये जो साबूदाना की खिचड़ी है सबको इतनी ज़्यादा पसंद है कि हम कभी वेट नहीं करते कि कभी फास्ट हो तभी ये वाली खिचड़ी बनाए। जब भी मन करता है हम सुबह के नाश्ते में भी ये वाली खिचड़ी मैं तो बना लेती हूँ। बच्चे हमेशा से कुछ टेस्टी और चटपटा सा खाना मांगते रहते हैं, तो कभी-कभी मार्केट से कुछ ना कुछ पार्सल लाने के लिए वो ज़िद करते रहते हैं और हम हमेशा इस बात का ध्यान रखते हैं कि कैसे हमारे बच्चों को हम हेल्दी ही खाना खिलाएं और वो टेस्टी भी हो। तो ये वाला ऑप्शन अच्छा है। और अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। बने रहना मेरी channel FOODIEWEB cook and travel के साथ में। जल्द ही फिर मिलेंगे। Thanks for watching.